Hello everyone, welcome back to my channel. जय माता दी, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है शनिवार के दिन की है और अभी शाम के टाइम से मेरा जो है ना ब्लॉग स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पे अभी जो टाइम हो रहा था फ्रेंड्स, बज रहा था साढ़े छः, लेकिन बाहर विंडो के बाहर देखिए बहुत ज़्यादा अंधेरा हो रखा है क्योंकि मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, मतलब बहुत ही ज़्यादा। थर्सडे के दिन तो मेरे यहाँ जहाँ मैं रहती हूँ रांची में ना, तो पहले जहाँ पे मैं रेंट पे रहती थी वहाँ पे पूरा मतलब पानी से भर गया है और वहाँ पे नाव भी चल रहा था। तो यहाँ भी उसका असर था, बारिश तो बहुत ज़्यादा था, लेकिन अभी जहाँ पे हम लोग रहते हैं यहाँ पे थोड़ा सा ना ऊंचाई पे है और अभी मतलब घर भी बहुत कम है जिसके चलते पानी बह जाता है। लेकिन रांची में ना मेन टाउन में बहुत जगह ऐसा है कि घर डूब चुका था, तो जिसके चलते यहाँ पे ना मेरे यहाँ मार्केट जो जल लगता है सैटरडे शनिवार और ये शुक्रवार के दिन का, तो शुक्रवार के दिन भी बारिश बहुत तेज़ थी और शुक्रवार के दिन ही बाढ़ आया था। तो सब्जी भी मेरे यहाँ ख़त्म थी लगभग, मतलब दो दो तीन सब्जी ऐसे थी, लेकिन आलू प्याज बिल्कुल भी नहीं था। तो हस्बैंड कहीं गए हुए थे, तो जब वो आए ना तो उस टाइम पे मैं क्या की कि इनको लेकर के आप मार्केट चली गई और सब्जी लेने के लिए, क्योंकि आज के भी दिन मार्केट में बहुत कम लोग सब्जी लेकर के बैठे थे। जैसे मुश्किल से बहुत बड़ा मार्केट है, लेकिन मतलब गिन चुन के ना बीस से पच्चीस लोग ही बैठे थे सब्जी लेकर के। वो भी जितनी सब्जी लेकर के लोग बैठे थे सब बचा हुआ सब्जी था बहुत दिनों का। तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या लूँ, लेकिन ख़ासकर मैं आलू और प्याज लेने के लिए गई थी कि जब ये दोनों सब्जी रहेगी ना तो बारिश के टाइम में अगर मंडी नहीं भी लगेगी तो काम चल जाता है, आलू प्याज रहना ज़रूरी होता है। तो वही मैं जा कर के हस्बैंड के साथ और थोड़ी थोड़ी सब्जियाँ लेकर के आई हूँ। मिला तो कुछ नहीं है, एक दो सब्जी ही मिला है, लेकिन जो मेन मुझे चाहिए था आलू प्याज टमाटर, ये मेरा हो गया था। तो यहाँ पे मैंने अपना जो है ना ब्लॉग स्टार्ट कर दिया है। तो फ्रेंड्स, जैसे ही मैं मार्केट से आई वैसे ही मैंने यहाँ पे आलू को कट किया है और आज रात में बना रही हूँ आलू और सोयाबीन की सब्जी। और साथ ही में ना बहुत दिन हो गया था मेरे यहाँ सेवई बनाए हुए, तो मेरा ही मन हो रहा था सेवई खाने का। तो जब बारिश के टाइम में ना कुछ मतलब अच्छा सा खाना ही खाने का मन होता है, जैसे कि पूड़ियाँ वगैरह, और मतलब कभी-कभी हो जाता है मन की मतलब ये इस तरह के जो रात में है खाने खाए जाएँ। तो वही मैंने यहाँ पे रख दिया है दूध गर्म करने के लिए। तो आज मैं बनाऊंगी सेवई और इधर मैं और आलू और सोयाबीन की सब्ज़ी। तो आलू सोयाबीन की सब्ज़ी भी मेरे यहाँ बहुत दिनों के बाद बन रही है और ये सब्ज़ी ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन इसका उल्टा है कि मेरे बच्चों को नहीं पसंद है।
तो यहाँ पे मैं ना मतलब सोयाबीन को भी पहले भिगा ली थी और उसके बाद आलू कट करने के बाद यहाँ पे फटाफट जो है सब्ज़ी की मतलब सभी तैयारियाँ कर ली थी। उसके बाद यहाँ पे मैं मार्केट से लेकर के आई थी बीट तो बीट को भी अच्छे से छील करके काट ले रही हूँ और इधर मैं रख दी हूँ पकने के लिए एक तरफ़ दूध की, ताकि अच्छे से जब ये दूध पक जाएगा तो फिर मैं इधर जो है सेवई डाल दूँगी। तो सेवई को मैं सबसे पहले थोड़े से घी डाल करके भून करके निकाल ली हूँ। वैसे भी ये ना रोस्टेड सेवई होती है, लेकिन इसमें थोड़ा सा मैं घी डाल करके और इसको हल्का सा भून लेती हूँ तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इधर देखिए मैंने जो है ना कुकर में ही जो सोयाबीन को भिगा के रखा था ना उसको अच्छे से भून करके निकाल ली हूँ। और निकालने के बाद फिर उसी कुकर में मैंने तेल डाला है। तेल डाल करके थोड़ा सा जीरा हींग डाल के और मैंने कुछ मसाले पीसे हुए थे जैसे टमाटर, अदरक, लहसुन और ये सभी मसाले डाल करके इसको भी अच्छे से भून लूँगी। और साथ ही साथ जो है ना इधर दूध खौल गया था तो यहाँ पे मैंने जो सेवई भुना था कढ़ाई में घी डाल करके उसको भी मैं यहाँ पे डाल दी हूँ। और बस ये जब पक जाएगा ना अच्छे से तो यहाँ पे मैंने डाला है गुड़, चीनी बिल्कुल भी मैं नहीं डालूँगी, गुड़ का ही यूज मेरे यहाँ होता है। और यहाँ पे देखिए ड्राई फ्रूट भी कुछ कट कर लिए थे तो ड्राई फ्रूट भी अच्छे से मैं अभी डाल दी हूँ क्योंकि ड्राई फ्रूट बाद में डालने पे ये थोड़ा सा कच्चा सा लगता है ना तो मतलब इसको मतलब सॉफ्ट नहीं होता है, इसीलिए मैं इसको क्या करती हूँ उसी टाइम पे इसको डाल लेती हूँ तो ये बहुत अच्छे से जो है ना उसके साथ पक जाता है तो खाने में अच्छा लगता है। और इधर मैंने जो एक बीट को ना कट किया था उसको भी मैं यहाँ पे पीस ले रही हूँ मिक्सर ग्राइंडर में। और अभी के टाइम पे लाइट नहीं था, इन्वर्टर से ही मैं पीस रही थी तो लेकिन फिर भी पिसा गया था, थोड़ा सा ही था तो हस्बैंड बोल रहे थे ना कि मिक्सर नहीं चलाओ, बैठ इन्वर्टर बैठ जाएगा। और बारिश अभी बहुत तेज़ फिर बारिश होने लगी थी, मतलब हम लोग ना रिमझिम रिमझिम बारिश में ही सब्जी लेने गए थे डर से कि यहाँ पे भी कहीं बाढ़ ना आ जाए, तो उसी के चलते। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जैसे ही मैंने बीट को पीस लिया है, अब साथ ही साथ मिक्सर को भी साफ़ कर दे रही हूँ यहाँ पे, क्योंकि इस पे जो ना मतलब जैसे इसको कभी कभी साफ़ नहीं करिए तो दाग धब्बे लगे से रहते हैं, तो हल्का सा गीला कपड़ा करके इसको मैंने अच्छे से पोंछ लिया है। उसके बाद एक सूखे कपड़े से अच्छे से पोंछ ली हूँ। यहाँ पे देखिए बाबू आया था, इसको मतलब यहाँ पे ठंडा लगने लगा था तो बाबू भी नीचे एक हाफ टी शर्ट पहनाई थी उसको मैं, और ऊपर से उसको ठंडा लगने लगा ना तो एक फुल टी शर्ट और फुल पैंट भी मैंने पहना दिया है। और उसके बाद देखिए फ्रेंड्स उधर मैंने सब्जी चढ़ा दी है और इधर जो है सेवई भी पक रही है। अब मैं लगा ले रही हूँ फटाफट आटे। तो मैंने यहाँ पे लिया है थोड़ा सा गेहूँ का आटा और थोड़ा सा उसमें सूजी, और ये जो मैंने बीट पीसा था ना उसको भी मैं इसमें डाल दी हूँ। और बस इसमें नमक वगैरह कुछ भी नहीं डालूँगी, बस बीट डालने के बाद इसको मतलब अच्छे से मिक्स करके और इसका एक मतलब आटा मैं लगा लूँगी, जैसे मतलब पूड़ी का आटा लगता है उसी तरह से। और इसमें और कुछ भी मैंने नहीं डाला है, बस इतना ही डाल करके। और ये जो पूड़ी होती है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आटा मैंने लगा के रख दिया था और इधर मेरी सेवई जो है बन के तैयार हो गई है। और अब मैं फटाफट जो है ना पूड़ियाँ बेल करके रख ले रही हूँ। तो पूड़ियाँ देखिए देखने में भी बहुत अच्छी लग रही थी, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी थी। तो या बच्चे ऐसे तो बीट वगैरह खाते नहीं है, लेकिन इस तरह से अगर बना दिया जाए तो बच्चों के अंदर जो है ना ये अच्छा सा न्यूट्रिशन चला जाता है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे बीट का पूड़ी बनाई है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा था बीट का पूड़ी और इसमें थोड़ा सा सूजी डाल देने पे ना और भी टेस्ट आ जाता है पूड़ी में। तो यहाँ पे मैंने सभी पूड़ियाँ बना करके इसी तरह से बेल बेल के रख लिया था और उसके बाद यहाँ पे पूड़ियाँ जो है ना बिल्कुल गरम गरम पूड़ी जो है फ्राई कर ले रही हूँ। और ये ना मतलब थोड़ा सा ही मैंने तेल डाला था कढ़ाई में और बस ऐसे तीन चार पूड़ी डाल करके और इस तरह से मैं फ्राई करके निकाल लूँगी। तो एक बार जब पूड़ियाँ सारी मतलब आधी पूड़ियाँ अगर बेल करके रख लीजिए तो फिर जो है फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो थोड़ी सी जो है मैंने पूड़ियाँ पहले ही बेल करके रख ली थी और उसके बाद देखिए यहाँ पे फटाफट बिल्कुल मतलब करारी करारी पूड़ियाँ मैं निकाल रही हूँ और ये पूड़ी ना मतलब इतना ज़्यादा सॉफ्ट था और इसका बीट के चलते ना इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा था। ऐसे सिंपल पूड़ी से ना अलग थोड़ा सा लग रहा था। तो बस यहाँ पे मैंने लगा दी है सबके लिए थाली। तो यहाँ पे थोड़ी सी सब्ज़ी और ये जो है सेवई और पूड़ी सभी के लिए मैं निकाल दे रही हूँ। तो आ जाइए फ्रेंड्स आप लोग भी और बिल्कुल गर्मा गर्म डिनर है और आप लोग भी कर लीजिए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा था खाने में। तो यहाँ पे सभी के लिए खाना निकालने के बाद मतलब सबसे पहले यहाँ पे मैं हस्बैंड की थाली लगाई हूँ। उसके बाद सभी बच्चे भी अभी खाएँगे और जिस टाइम पे मैं बना रही थी उस टाइम पे मतलब सब लोग नहीं खाए थे। जब पूरी मतलब पूरी जब पूड़ियाँ बना ली थी मैं ना सभी तो उस टाइम पे सब लोग एक बारी बैठ कर के खा लिए थे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सभी के खाने पीने के बाद यहाँ पे मैं कर ले रही हूँ रात की जो किचन की क्लीनिंग होती है, वो सारी जो कि हर दिन के ही काम होते हैं, ये काम रात में ही कर लीजिए तो सुबह की जो झंझट होती है ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ पे बर्तन साफ़ कर ले रही हूँ और पानी इतना ज़्यादा है ना किचन में, एक बूंद भी पानी कहीं गिर जा रहा है तो फिर वो पानी सूख नहीं रहा है बारिश के चलते। और बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही है मतलब रिमझिम रिमझिम भी नहीं हो रही है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो रही है। तो मुझे ऐसा लग रहा था ना मैं सब्ज़ी लेकर के आई हूँ तो बहुत अच्छा काम की हूँ जबकि दो तीन सब्ज़ी बची हुई थी। और उसके बाद मेरे यहाँ ना बारिश बहुत ज़्यादा ही हो रही है, एकदम दिमाग, अब तो एकदम दिमाग ख़राब हो गया है। बाहर में सीढ़ी के ऊपर से भी पानी बहुत ज़्यादा गिरता है, बाहर में भी पूरा किचकिच सा है और एकदम पूरा मतलब फर्श सिम सिम सा लगा रह रहा है ना, और जिसके चलते इस टाइम पे ना पूरा बॉडी में बहुत ज़्यादा खुजली होता है और घर भी अंदर से सिम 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 सा लगा रहता है। जब बारिश मतलब कंटिन्यू अब हो रहा है, मेरे यहाँ लगभग अब एक महीना होने जा रहा है, रोज़ ही बारिश हो रहा है। तो यहाँ पे बर्तन धोने के बाद मैंने किचन काउंटर को भी क्लीन कर दिया है। तो इस तरह से किचन काउंटर क्लीन कर लेने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हल्का सा मैंने हरपिक वो विम बार जो लिक्विड होता है वही डाल करके, क्योंकि पूड़ियाँ उड़ियाँ बनाइए ना तो थोड़ा सा तेल जो है किचन काउंटर पे थोड़ा सा लग जाता है तो उसके चलते थोड़ा सा विम बार डाल करके और साफ़ कर लीजिए तो बिल्कुल भी क्लीन हो जाता है। तो पूरा किचन काउंटर को मैंने क्लीन कर लिया और गैस चूल्हे को भी क्लीन करने के बाद यहाँ पे वॉश बेसिन के पास आ गई हूँ और जो किचन का कपड़ा रहता है उसको भी यहाँ पे थोड़े से नीर में डाल करके और इसको भी मैंने बहुत अच्छे से साफ़ कर दिया है और अब मैं लास्ट में कर लूँगी साफ़ यहाँ पे वॉश बेसिन को।
तो वॉश बेसिन को भी हल्का सा सरफ में डाल देती हूँ और उसी से जो है ना रगड़ रगड़ के इसको से रगड़ रगड़ के और वॉश बेसिन को साफ़ करने के लिए मैंने यहाँ पे अलग रखा है इसको तो उससे मैं वॉश बेसिन साफ़ करती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मेरा किचन बिल्कुल क्लीन हो गया है और अब मैं जो है ना जो सब्ज़ी मैं लेकर के आई थी उन सारी सब्जियों को मैं धो करके और यहाँ पे बास्केट में रख दूँगी। तो यहाँ पे जितनी भी सब्ज़ियाँ थी, सब कुछ सब्ज़ियाँ मैं यहाँ पे धो ले रही हूँ। वॉश बेसिन को अच्छे से धोने के बाद उसी में मैंने डाल दिया था सारा सब्ज़ी और इसको धो करके रख लूँगी। और जो किचन का कपड़ा है ना, ये बास्केट के सामने मैं रख दी हूँ ताकि इससे जो पानी निकलेगा ना, नीचे नहीं जाएगा। तो इसी में रहेगा, जैसे ही मैं सब्ज़ी को धो लूँगी वैसे ही यहाँ पे जो है ना वाइपर से इसको पानी साफ़ कर दूँगी। और सब्ज़ी तो मैंने धो लिया था, लेकिन सुबह तक ये सब्ज़ी बिल्कुल भी सूखी नहीं थी, क्योंकि बारिश के टाइम पे ना मौसम एकदम मॉइस्चर सा मतलब दूसरे टाइप का ही मौसम हो जाता है। पानी वगैरह कुछ भी नहीं सूखता है, कपड़े भी कुछ भी नहीं सूख रहे हैं। तो सब्ज़ी आजकल धोने का इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि बारिश के टाइम में ना पूरी सब्जियों में ना बालू सा जैसे दिखता है। ऐसे भी तो गर्मी में तो मैं साफ़ नहीं करती हूँ, सब्ज़ी को नहीं धोती हूँ, क्योंकि सब्ज़ी में कुछ भी नहीं लगा रहता। लेकिन अभी बारिश के टाइम में ना सब्ज़ियाँ बिना धोए काम नहीं चल रहा है। तो यहाँ पे सब्ज़ी और थोड़े से आम भी मैं लेकर के आई थी। तो आई होप आज की ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी।